हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Today Talk की इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के बारे में स्टडी करने वाले हैं। दोस्तों राजस्थान के भौतिक प्रदेशों से हर बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी एग्जाम आप देख लो, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। दोस्तों हमने इस चैनल पर राजस्थान वनपाल वनरक्षक परीक्षा की तैयारी शुरू करवा दी है। आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों Telegram Channel का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Channel पर आपको important notes, MCQ type question, PDF files, जो भी इंपॉर्टेंट सूचना होती है वो मैं प्रोवाइड करवाता हूं, तो Telegram Channel को आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। दोस्तों राजस्थान के भौतिक प्रदेश या भौतिक विभागों के बारे में हमने पिछले वीडियो में स्टडी की थी और उस वीडियो में हमने दो प्रदेशों को कवर किया था। अगर आप में से किसी ने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में हम पूर्वी मैदानी प्रदेश और दक्षिण पूर्वी पठारी भाग कवर करने वाले हैं, ठीक है। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वनपाल और वनरक्षक के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उस प्लेलिस्ट में आपको वनरक्षक वनपाल के जितने भी वीडियो अब तक हमने बनाए हैं वो सारे मिल जाएंगे, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब इस वीडियो में मैं थोड़ा आपको पहले मैप के माध्यम से पूर्वी मैदानी प्रदेश और दक्षिण पूर्वी पठारी भाग के बारे में बता देता हूं। उसके बाद में हम इन दोनों प्रदेशों के बारे में डिटेल स्टडी करेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा क्योंकि इनके बारे में ज़्यादा जो है फैक्ट नहीं बनते हैं। जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं। चलिए थोड़ा मैप में समझ लेते हैं इन दोनों प्रदेशों के बारे में। तो यहाँ पर मैप आपके सामने है। ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है ये आपका पूर्वी मैदानी प्रदेश है और इसके अंदर भरतपुर से लेकर ये बांसवाड़ा तक का क्षेत्र शामिल किया गया है। इसमें भरतपुर, दौसा, जयपुर, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली का कुछ भाग, बूंदी, भीलवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा जिले शामिल किए गए हैं। तो ये आपका हो गया पूर्वी मैदानी प्रदेश, ठीक है। अब जो है ये जो आपको पिंक कलर का दिखाई दे रहा है ये वाला भाग जो है ये दक्षिण पूर्वी पठारी भाग है। इसमें धौलपुर, करौली का कुछ भाग, सवाई माधोपुर, बारां, कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़ का कुछ भाग और झालावाड़ का जो जिला है वो शामिल इसमें किया गया है। तो ये आपका है दक्षिण पूर्वी पठारी भाग। अब हम इसके बारे में डिटेल से समझ लेते हैं। तो नंबर तीन पर अपना आता है पूर्वी मैदानी भाग। दोस्तों अरावली पर्वत के पूर्वी भाग, दक्षिण पूर्वी पठारी भाग के दक्षिण भाग में पूर्व का मैदान स्थित है। यह मैदान राज्य के कुल क्षेत्रफल का तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत है। ये फैक्ट आप जरूर याद रखना। जो पूर्वी मैदानी भाग है ये राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत है और यहाँ पर राज्य की कुल उनचालीस प्रतिशत थर्टी नाइन परसेंट जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या है, ये निवास करती है। तो ये दोनों फैक्ट इंपॉर्टेंट है। क्षेत्रफल किस, कितना है, तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत और जनसंख्या उनचालीस प्रतिशत इस क्षेत्र के अंदर निवास करती है। और दोस्तों इस क्षेत्र के अंदर जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, भरतपुर, अलवर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, जयपुर, दौसा, टोंक, भीलवाड़ा तथा दक्षिण की ओर से डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ जिलों के मैदानी भाग को इसमें शामिल किया गया है। तो ये इतने सारे जो जिले हैं ये इस क्षेत्र के अंदर शामिल किए गए हैं। यह प्रदेश नदी बेसिन प्रदेश है। कैसा प्रदेश है? नदी बेसिन प्रदेश है, अर्थात नदियों द्वारा जमा की गई मिट्टी से इस प्रदेश का निर्माण हुआ है। तो जितनी भी नदियां जो है वो यहाँ से गुजरती थी और उनकी मिट्टी से इस प्रदेश का निर्माण हुआ। इस प्रदेश में कुओं द्वारा सिंचाई की जाती है। यहाँ पर ट्यूबवेल्स काफ़ी अधिक मात्रा में है और इस मैदान, मैदानी प्रदेश को तीन उप प्रदेशों में विभाजित किया गया है। तो तीन उप प्रदेश कौन-कौन से हैं? एक तो बनास बाणगंगा बेसिन, दूसरा चंबल बेसिन और तीसरा मध्य माही बेसिन। तो ये जो आपका मैदानी प्रदेश है, पूर्वी मैदानी प्रदेश, इसको तीन उप प्रदेशों के अंदर विभाजित किया गया है: बनास बाणगंगा बेसिन, चंबल बेसिन और मध्य माही बेसिन। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लेते हैं बनास बाणगंगा बेसिन को। बनास इसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित एक विस्तृत मैदान है, ठीक है। यह मैदान बनास और इसकी सहायक बाणगंगा, बेड़च, डेन, ये छोटी-छोटी नदियां हैं दोस्तों, इनके बारे में भी आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। मानसी, सोडरा, खारी, भोसी, मोरेल आदि नदियों द्वारा निर्मित यह एक विस्तृत मैदान है जिसकी ढाल पूर्व की ओर है। अब जो पूर्वी मैदानी प्रदेश है इसके अंदर जो आपका पहला उप प्रदेश है इसकी ढाल आपको बता रखी है बनास बाणगंगा बेसिन की किस ओर है, इसकी ढाल पूर्व की ओर है, ठीक है। अगला आ जाता है चंबल बेसिन। दोस्तों जो चंबल बेसिन है इसके अंतर्गत कोटा, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर जिलों का क्षेत्र सम्मिलित किया गया है। कोटा का क्षेत्र हाड़ौती में सम्मिलित है, किंतु यहाँ चंबल का मैदानी क्षेत्र स्थित है। इस प्रदेश में सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर में चंबल के बीहड़ स्थित है। तो चंबल के बीहड़ कहाँ पर है? धौलपुर में चंबल के बीहड़ है। यह अत्यधिक कटा फटा क्षेत्र है।
और इसके मध्य समतल क्षेत्र है जो कि नदियों के मिट्टी इकट्ठा करने से बना है। अब तीसरा आपका आता है मध्य माही बेसिन या छप्पन का मैदान। इसका विस्तार उदयपुर के दक्षिण पूर्वी से डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ जिलों में है। तो डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ इन तीन जिलों के अंदर मध्य माही बेसिन या छप्पन का मैदान है। अब छप्पन का मैदान क्या है इसके बारे में भी आप जरूर समझिएगा। माही मध्य प्रदेश से निकलकर इसी मैदान से गुजरती हुई खंबात की खाड़ी में गिरती है। तो माही नदी फाइनली कहाँ पर गिरती है? खंबात की खाड़ी में, ठीक है। और इसी प्रदेश से ये गुजरती है। यह क्षेत्र वागड़ के नाम से पुकारा जाता है। यहाँ से काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, वागड़ के नाम से कौन सा क्षेत्र पुकारा जाता है? तो मध्य माही बेसिन या छप्पन का जो मैदान है ये वागड़ के नाम से पुकारा जाता है। और इसमें कौन कौन से जिले हैं वागड़ में? डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़, ये तीन मुख्य जिले हैं। इसके बाद है दोस्तों प्रतापगढ़ बांस बांसवाड़ा के मध्य भाग में छप्पन ग्राम समूह स्थित है। छप्पन ग्राम समूह स्थित है, इसीलिए इस भूभाग को छप्पन के मैदान के नाम से पुकारा जाता है या जाना जाता है, ठीक है। तो छप्पन के मैदान के नाम से क्यों जाना जाता है? क्योंकि यहाँ पर प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा जो जिले हैं इनके छप्पन गांवों का समूह है, इसीलिए छप्पन के मैदान के नाम से इसे जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसके बाद आ जाता है दोस्तों दक्षिण पूर्वी का पठारी भाग या दक्षिण पूर्व का पठारी प्रदेश। राज्य के कुल क्षेत्रफल का 9.6% दक्षिण पूर्व का पठारी भाग है और इस क्षेत्र में राज्य की 11% जनसंख्या निवास करती है। राजस्थान के इस क्षेत्र में राज्य के चार जिले आते हैं। कौन-कौन से? कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़। ये जो चार जिले हैं ये किसमें शामिल किए गए हैं? ये दक्षिण पूर्वी का जो पठारी भाग है इसमें शामिल किए गए हैं। इस पठारी भाग की प्रमुख नदी चंबल नदी है। तो यहाँ पर जो प्रमुख नदी है ये चंबल नदी है। इसकी सहायक नदियाँ पार्वती, काली सिंधी, परवन, निवाज इत्यादि है। इस पठारी भाग की नदियाँ हैं। इस क्षेत्र में वर्षा का जो औसत है ये 80 से 100 सेंटीमीटर तक रहता है। तो वार्षिक औसत वर्षा है ये 80 से 100 सेंटीमीटर तक इसमें रहती है। राजस्थान का झालावाड़ जिला राज्य का सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला जिला है। यह राज्य का एकमात्र अति आर्द्र जिला है। तो सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? झालावाड़ में। जब मैंने आपको राजस्थान के जलवायु प्रदेश बताए थे तो उसमें मैंने ये सारे फैक्ट कवर किए हैं। आप में से किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, बिल्कुल मिस मत करना, वहाँ से भी क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाएगा।
इस क्षेत्र में मध्यम काली मिट्टी की अधिकता है जो कपास, मूंगफली के लिए अत्यंत ही उपयोगी है। तो यहाँ पर दोस्तों काली मिट्टी है वो अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है, जो कि कपास की फसल और मूंगफली की फसल के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और उपयोगी है। यह पठारी भाग अरावली विंध्याचल पर्वत के बीच सहक्रांति प्रदेश है। कैसा प्रदेश है? सहक्रांति प्रदेश है। दक्षिण पूर्वी पठारी भाग को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भागों में बांटा गया है? एक तो आपका हाड़ौती का पठार, जिसके अंदर कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ जिले स्थित है या इनको सम्मिलित किया गया है। तो हाड़ौती का पठार जरूर ध्यान रखना, ये कोटा, बूंदी, बाड़ा और झालावाड़ में है। और विंध्यन कगार भूमि ये धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर जिलों को इसमें शामिल किया गया है। तो ये दोस्तों अपना जो राजस्थान के भौतिक प्रदेश जो टॉपिक है ये कंप्लीट हो चुका है। इसका जो एमसीक्यू टाइप वीडियो है ये आपको जल्दी ही मिल जाएगा। और अभी तक किसी ने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। साथ ही दोस्तों आप वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें अपने मोबाइल के किसी भी एक ग्रुप में, चाहे वो व्हाट्सएप का ग्रुप हो चाहे वो फेसबुक का ग्रुप हो। आपके शेयर करने से हमें सपोर्ट मिलता है और हम आपके लिए अच्छा मैटर अवेलेबल करवाते हैं। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।